हलो फ्रेंड्स स्वागते आपका मूनिका जरी सयोई में आज मैं आपके लिए कुछ हैपफिल किचन ट् inherently लाए हूँ जो आपके लिए बहुत ही यूजफुल है रोज मर्रा के काम परोगे किचन में हो या अपने घर में हूँ बहुत सारी समस्य आती है बहुत सारा समय लगता है कुछ काम करने के लिए तो इस ट्रिक से आपका समय भी बचेगा और आपके काम फटा फटो जाएंगे तो चलिए पहले ट्रिक की तरफ बढ़ते हैं मैंने ये कुछ भीगी हुई मटकी और मून लिया है आप फ्रीज में भीगो कर रख सकते हैं लेकिन इसमें अगर अंकुरित करना है बीजो को तो बहुत सारा समय लगता है कुछ बनाना है तो फिर और 7-8 गंटे बेट करता पड़ता है तो इसकी एक ट्रिक है कि सबके दोरों में कैसरोल तो होते ही है तो कैसरोल में अगर आप इसे 4-5 गंडे के लिए रख देंगे तो यह अपने आप अंकुरित हो जाएंगे इसे सलाथ के रूप में खाना हो या कुछ रेसिपी बनाना हो तो बहुत ही कम समय में यह अंकुरित हो जाएंगे कैसरोल में हम रोटी तो रखेंगे लेकिन स्प्राउटेड बीज बनाने के लिए यह बहुत ही यूसफुल है अब चलते हैं दूसरी ट्रिक के तरफ यह बिजली का स्विच बोर्ड है जो बहुत ही गंदा हो चुका है यह कीचन का है इसलिए तेला तेला चिपचिपा भी हो है इसे स्विच के लिए मैंने कॉड़न के कपड़ी को थोड़ा सा गिल्ला कर दिया है और इसकी ऊपर मैंने टूथPASTE लगा दी है यह यह तूथPASTE थोड़ी मैले कलर किया लेकिन आप कोलगेट ले सकते हैं कोलगेट तो सफेदी रहती है तो इस तरह से सब पेस्ट को ब जल्दी फाइल जाए के बोड के उपर अब मैंने 10 मिनिट ऐसे रख दिया था अब कॉटन या आप वही कपड़ा ले और इसे साफ करें मैंने कॉटन इसलिए लिया है कि गंदगी आपको कितनी निकलती है वो इस कॉटन में दिख जाएंगी इस तरह से मैंने घिसकर सम अब जो किनारे में जो आपको डर दिख रहे हैं वो पेंट की है इस तरह से फोड़े गिल्ले कब्ड़े से मैंने इसे पोच लिया है और दिरे दिरे अच्छे से साफ हो रहा है इसी तरह से थोड़ा आप स्वीच ऑफ करके आप इस तरह से साफ करें और देखिए यह सब्सक्राइब गंद materест के ऊपर सब्सक्राइब करकlying गोड़ा सापे इसका साप पाने हैं वह जबtechnic से अच्छा साफ दिख रहा है आप चाहे तो इसके उपर थोड़ा साबून या लिक्विड लगा कर इसे साफ कर सकते हैं और इसका पूरा पानी निकल जाएगा तो साफ कपड़े से से पोचना है ताकि इसके उपर पानी के बुंदों के डाग न पड़े कपड़े से पोचने तो बड़ते हैं अगले ट्रिक के साथ यह कीचन का बरतन दोने का सिंक है बहुत ही तेला तेला और गंदा हो चुका है इसे साफ करने के लिए मैंने हैंड वॉस लीड लिए थोड़ा सा निम्बू मैंने कटा हुआ लिया है और लिक्वीड के साथ निम्बू को सब जगह सिंक में इसे रगड़ना है इस तरह से जहाँ जादा गंदे किये वहां इस तरह से साफ करें निम्बू से बैक्टेरिया भी खतम हो जाते हैं और कोई भी चीज अगर फ्रीजब ब्रस से साफ कर रही हूं उसी लिक्वीड से इसे साफ करना है इस तरह से इसके किनारों को भी साफ कर लेंगे यह देखिए घर की कुछी चीजों से किचन ट्रिक्स को अपना कर हम घंटों का काम मिंटों में कर सकते हैं किचन में तो ग्रुईनी को इतने सारे काम रहते हैं क काम जल्दी खतम हो जाएं तो इस हमारे काम अच्छल articles होजाएं כ और हर्चेज तरह दीजुरी साफ़सुत्री और समय बहु अगया इस तरह से कीचन ट्रिक के साथ कुछ ज्यादा ही चमक रहा है देखिए और चलते हैं अब अगले ट्रिक के साथ मैंने आधी कटोरी भी नवगर लिया है इसमें हम एक चममच बेकिंग सोडा जिसे खाने का सोडा भी कहते हैं वो डाल देंगे इस तरह से इसमें बबल सा जाएंगे अब हमें इसमें यह ग्यास का बर्नर है यह बहुत ही खराब हो चुका है तेला तेला हो चुका है इसे हम ड बंदगी है इस लिक्विड के ऊपर आ गई है यह देखिए पानी के ऊपर इस लिक्विड के ऊपर दीख रही है हमारा काम आसान हो जाएगा इसे जो घिसना पड़ता हमें ज्यादा मेहनत लगती लेकिन टूद ब्रस से और जो बरतन बारे इससे हलके हातों से आप इसे काम और भी आसान बनाएंगे तो चलिए मिलते हैं अगले वडियों के साथ